कि अपने डिस्स कर दें पंजाब दें कुछे क्वेश्चंज पंजाब जी के दें पहला कोश्चंज साड़े कौल है हुँ मंगदा फॉलिंग इस नेम डाज बंदी छोड गुरू सिखा देच्छेवे गुरू हर्गबिन साब जी नू उन्हानू बंदी छोड किया जानता है क्योंकि उन्हाने जदों रहा कीता गया सिखाज वाली अर्दे केलितों उन्हाने बंजा पहाडी राजे भी अपने नाल रहा करवाए सिखे इस करके उन्हानू बंदी छोड किया जानता है और इदा जवाब क्यों है गुरू हर्गबिन जी अगला कोश्चन है तसील बटा वैसे था क्योंकि बहुत सारी यां तसीला ने बहुत सारे एरिया दे ऐस तरह दे चीजा नहीं पुछिया जाने चाहिए क्योंकि हर इक चीजनों याद नहीं हो सगधा पर फेर भी कुझी कि इंपॉर्टन इलाके नहीं हो ना बारे कोश्चन पुछ लिते जान देने ता इ इंसाइकलोपीडिया वज रिटन भाए महान कोश्च जड़ा एक लिख्या होया है ग्रंथ है एक किने लिख्या है एक पाइकान सिंग नभा उना दी लिखत है सो एदा जवाब साड़े कोल की है पाइकान सिंग नभा पर विच एपिक वर्स वाज शिव कुमार बटालवी यंग इस पोईट होईने चैना के सहते केंघ मेरे और ऑटाप्सी लूना लूना वास्ते énorme है नुनंडी सपार्टाट देवेच्च सहते कार्म उओड मेरा सिंगा सो जवाब है कैना दा लूना कुछ सेड जातो प्रेम खेलन का चाओ सिर्तर तली गली मुरियों एहे आम्त और त्यापा एक समझ लेने हैं कि शायद एहे गुरु गुबिन सी जीदा लिखा हुए है पर एहे रड़ा वाक है एश लोग जड़ा है एक गुरु नानक देव जीदा उच रहा हुआ है श्याव पीची सदार हरजंदर सिंग तामी ने परदान बढ़े ने अंडर वूज गुरुडम दा सिक्स स्टाटेट टू बी रेकोगनाइज एड़ प्लिटिकल और मिल्ट्री फोर्स केड़े गुरु शाब दी गुरुशिप देश सिख एक मिल्ट्री फॉइद और मिल्ट्री क्योंकि आप देहने के गुरुरु अर्जन देव जी शही दी तो बाद उन्हाने शस्तर भी तारे मेरी पीरी दी जड़ी दो सिख्यां वो तारियां और शस्तर भी और ने तारे सिख्यां को व्योंग कि अब नुट सिख्यां पंजाबी आवर लेजन इस पैट्री ऑट्री अटी जम के खिए दू जान दो और शौन सिंग पक्ञां सौन सिंग्व पत्ना करतार सिंग स्राबा करतार इन बेसिकली एजड़े गद्रीय सीगे गदर वाले सी गे एक उना नहीं कहा हु और उन्नी साल दियों वर देवे चेरुफांसी भी हो गई से और प्रगस सिंग जए ओना ओना इनुपने का आइडियल मन के चल दें सिके जिन्दें भी गदराइट से लिए यूज तो ओना दावतलके है नारा सिखा के ऐसी सिख्या पिजबी नहीं साड़ा नारा है साड़ी कौम है साड़ा तरम जड़ा है ओहों पैट्रियोटिजम है पाई तारु सिंग वाज मार्टर द्यूरिंग दरें ओफ जदो पंजाब दे गवर्न देशिगे अथे दे नुआप सिगे ओं के नुआप दे टाइम देवे जा सिगा पाई तारु सिंग जए ओह शहीद किते ग करवाया सिगा और जदो तारु सिंग जी शहीद होए तो थोड़े दिरा बाद जखरिया खाऊं उदे भी मौत हो गई सी सिक मार्शल आर्ट इस नोन एज जदो गुरु गुविंद सीन साब ने और अनंतपुर साब देशिगे तो उनने गत्का शुरू करवाया सिगा तो आपका देह दिया कि आम तोर से जल्चान देवेंच गटका खड़ाया जांदा है और सिक नौजवान बच्चे देशिगे यहां गत्का खेड़ दें इन 1813 फते खां फते खां आफ अफगानिस्तान के अफगानिस्तान दा प्राइम डिस्टर से गाँ अजश्ंडी गाँ एंटरी आगरिमेंट बिस महराजा रंजी सिंग तो एक प्रोविंच प्रोवें साब केड़े लागते डिर्टे खां करने फते खांडर काने फ़िस्टर से गाँश्यीं आफगानिस्तान दा मारेजा रंजी शेन अटाण कीता सिगा सब्सक्राइज कश् और कश्मीर दे गुवर्नर सी अता खां उने अपनी पैसे देने बंद करते से अफगानिस्तान नूँ इस करके रहा सिगा फिर फते खांग उन्हें उन्हें पे अटैक की पासिगा और महरा दे रंजीच सिम्ह विए पासिज़ां की पध olun कि वह जुड़रे में लाहूर की आई यसी असकी और फिर रंजीच सिंह की बुख श्यूर्ध हिरा ब्रॉप्श वुल्धा कि सब्सक्राइब नोन एज उनुष्ट सतूद्री प्रियासिगी के आजाना सेगा यह अपनों पता होना चाहिए कि केड़ी केड़ी नदियाने केड़े करे करे ना सेगे वैदिक ताइम देवेच इस आनुए याद होने चाहिए ने क्योंकि एक कोश्च रहतों भी आजाना है ना मारके गीटी लेकेड़ा से आज ना कसी इड़ेने उन्हों पीछो के हाजाना है नेम टाइप आफ स्वाइल फाउंड और रिवर चैनल लाइक सत्ल पंजाब सत्लों जर्ड़ों द्रियाबंध है तो नाल वदे मिट्टी है गिया नाल देरी मिट्टी है गिया किस तरह हें है इस मिट्टी मिट्टी कहां जाना लाके रहें ज optimize olur फ्लड आजान में उन्हों बेट्ट दाली Azar यह वार्षा निवेच नदिया ने वबद जान तो इसे इस वागा रहा नाधा पानी वाड़ जान जान दा उनू बेट आ लाका किया जाना है सो एथे बेट सॉइल हुं दिये संपूरण सिंह काल्रा एज वैल ओन एज संपूरण सिंह काल्रा एक पंजाब दे रहन वाले ने जिड़े के बंबे दे विज जाके मशूर होये ने the बीर पात्सओं उइसंपड़ि हे पंजामदी पाइलiva तो बीर बीड मतलग होंगे जंगल के Gregoryů को ikke है जड़ाइल verses पहेंदा है क्लोजिंग सेर्मिन होग खेड़ा वतना पंजाब दियां सतारा नौंबर दोहजार वहिनु खेड़ा वतन पंजाब दियां जदो ने नमी सरकार आई है खेड़ा भारे को जे नमा एक इनिशेटिव लिता गया है और सारे जले आने वज्जाप सी क्यां से इवेच सो एची these we देखिद होँए रूलिगे बहुत मशूर पटेला कराना कि हादा है इसे तेके ना बड़े गुलाम अली खान बड़े गुलाम अली खाने अपका डिक्षे एक इसे पटेला कराने दे मुजीशन सेगे कुपर हीडा मेमोरियल कुपर हीडा मेमोरियल कि बनाया गया कादी आच बनाया गया वड़ा का लूक आ रहा हुए आप देख दिया के सब्सक्राइब ने सिखां दे हमला किता और जो पिछे हट रहे सिगे तो उन्हों मिलेर कोटले दे कुप दे पेंड़ दे विचे जाके केर लेता गया और उत्थे जदो एक दिन लड़ाई होई है एक कहा जाना है को पच्चीतों लेके तीन हजार से खिज सब्सक्राइब कोपर हीड़ा में मुर्य उत्थे बने होया है सो एक कोश्चे देखेंगे हमारे कोश्चन क्या रहे हैं क्या इस बार का जीगी का पोर्शन रहा है चलिए पहला कोश्चन विचे तरफ प्राइमरी डेफिसित ठीक है प्राथमिक वित्य घाटा आपके पास क ठीक है तो वह आपके पास कौन सा होता है फिसकल डेफिसेट में से जब हम इंट्रस्ट पेमेंट्स अपनी क्या करते हैं माइनस कर देते हैं ठीक है शलिए प्लस का बात ही नहीं बनती नेक्स विच मेंटर इस बंडेंट इन अर्थ क्रस्ट एक लास क्रस्ट की कंपोजिश है element की term में question पूछा है तो answer different हो जाते हैं class ध्यान रखना अगर यहां पर word element होता तो यह option oxygen आ जाता metalloid की term में पूछा होता तो answer हो जाता silicon non-metal की term में पूछा होता तो भी oxygen अंसर रहता यह metal की form में पूछा तो answer क्या हो जाएगा aluminium हो जाएगा मेरे पास ठीक है चले next question देखते हैं endogenic forces are the forces which act on which act dash of the earth देखो endo का मतलब ही होता है within अगर हम इसको grammatically question करें English के point of view से exo का मतलब होता है outside endo means within तो अगर from the interior अंदर से अगर कोई force दर्ती के उपर काम कर रही तो इसको क्या बोलते है endogenic forces ठीक है जैसे earthquake kana walcanos का फट्र ही सारी की सारी forces कैसी है endogenic forces है हमारे पस ठीक है from the interior of the earth के बार ऐसे आपको paper में पूछ ली जाती है इसी forces का क्या हिसाब किताब है ठीक है चलो विच डैनेस्टी डिड नोट रूल ओवर मगद आफ्टर दा नंदा डैनेस्टी कहता है नंदा वंश के बाद आपके पास कौन सा समराज्य बनता है that is महरें डैनेस्टी ठीक है इसका sequence जाख रखिए एकलास हर्यांक डैनेस्टी है अर्यांक के बाद आपके पास श्युनाग है श्युनाग के बाद आपके पास नंदा नंदा पillonर bars के बाद कंपके बाद फिर काफी सारे तो यह जो सुसाइटी है यह इंडिया के वेदी कल्चर से उपनिशल सिस्टम से बहुत जादा प्रभावी थी यह कहां पर बनती है वेस्ट में यूएस से में बनती है यह और इसकी जो फाउंडर थी वो कौन थी मैडम एच्पी वाला बैलाबास के ठीक है तो इन्होंने कु इसा कोश्चन है त्योसिकल सुसाइटी अजीविका सेक्ट वाज फाउंडिड बाई बहुत लोगों को लगता है कि सिरफ बुद्धिजम और जैनिजम था लेकिन उसी के कॉंटेंप्ररी एक और सेक्ट था जिसे क्या कहा जाता है अजीविकास ठीक है तो यह किसने फाउं पाकिस्तान के किस शक्स को भारत रतन से नवाजा जा चुका है तो यह खान अब्दुलगफार खान है भारत के तिहास में दो ही लोग ऐसे हैं जिने एक नैंसल मंडेला है सौथ अफरीका के और दूसरी आपके पास कोई है खान अब्दुलगफार खान एक similarity बड़ी जबर जिननोंने partition का बहुत जादा विद्रो किया था पाकिस्तान के अंदर ठीक है इनकी एक organization हुआ करती थी खुदाए खिदमतगर रेड टी-शिट के नाम से भी फेमस थे ठीक है तो नैंसल मंडेला भी साओध अफरीका के गांधी कही जाते है तो जिन लोगों ने गांधी वा क्लास, important है कई बार आता है, 70th amendment को भी याद रखना क्लास, इससे डेली और पॉंडेचरी को voting right मिला था प्रेजिडेंट के election में, ठीक है ये भी कई बार पूछा जाता है, voting right in president election, reason है ये दोनों states ऐसी हैं, दोनों uts ऐसी हैं, जहां पर assembly exist करती है, हमारे पास केजरिवाल साह अब है ना मुख्य मंत्र दिली के, तो assembly exist करती है, इसलिए इनके पास यहां पर voting right भी है, ठीक है, 73rd, 74, I hope सबको पता होगा, municipal corporation और, sorry, panchayati raja and municipal corporation, ठीक है, municipality, next, who is vested with the residue power in Indian constitution, देखो residue शब्द को जानने कोशिश करते हैं, ताकि पता लग जा, residue का मनलब बचा हुआ, ठीक है जिसके बारे में पहले बात नहीं हुई है, ठीक है, बची कुछी जो powers है, जब हम seven schedule में list को देखते हैं, तो हमें clear cut दिखाया गया कि ये union list है, ये subject, state list है, ये concurrent, अब इनके बाहर जो बच गया, वो सीधा किसके पास जाएगा, parliament के पास, ठीक है, जहां से को, यार हम जब द box होगी, जिसके बारे में defined नहीं है, वो हमेशा power किसके पास आती है, आपके, parliament के पास आती, उसके बार वो जाए state को देते, concurrent बेर रखे, उसकी मर्दी है, लेकिन उसके उपर पहला, जो कारवाही है, वो स्टेंटर करती है, ठीक है, parliament, in the event of upper house rejecting a constitutional amendment bill passed by the lower house, वो कहता है कि violation के लिए नहीं आएगा, अगर वो bill reject हुआ, तो that bill will be dropped, ठीक है, चली, which article under the fundamental rights is directly related to the exploitation of children, that is the article number 24, ठीक है, probation of employment of children below age 14 in factories, वो कहता है कि 14 वर्ष से छोटा बच्चा किसी factory में काम नहीं कर सकता है, यह article number 24 है, यह सविधानिक टाइम पर जब सविधान बन रहा है, तो सिरफ factories word mention है class, आज आप किसी भी सूरत में काम नहीं कर सकते हो, एक छोटी से exception ही है कि आप अपने school time के बाद पढ़ना जुरूरी है, ध्यान रखे, school time के बाद आप अपने website, घर के website में हात बटा सकते हैं, family business में आप orient हो सकते हैं, उसमें भी आपकी mental और physical health पे फरक नह सिस्टम, तो exploitation का ही right है वो भी ठीक है, fundament rights पढ़ते राकरो class important है, the president can declare national emergency on the basis of, अगर देश में राष्ट्रे अपात कालीन के स्तीती लगानी है तो सबसे पहल तो article याद रखे इसका 352 article है, ठीक है, कौन-कौन से point पे हो सकती है, war पे होगी, सबको पता है, external aggression है, बिलकुल है armed rebellion भी है, ये शब्द पहले नहीं था, ये शब्द internal disturbance के नाम पे shift हुआ है, याद रखना है आपको 44th amendment है, 1978 की internal disturbance की जगह इस शब्द को add किया गया है, ठीक है, 1978 में हुआ था, इन सभी बुन्यादों के उपर आप देश में emergency लगा सकते हो, कई बच्चे common question पूछते हैं कि national emergency पूरे देश पे लगती है, गलत है, national emergency पूरे देश पे भी लगाई जा सकती है, और किसी भारत की किसी हिस्से में भी लगाई जा सकती है, ठीक है, चलिए next, in which part of the constitution of India we find the provision related to citizenship, यार ये तो पता होना चाहिए, second part है, ठीक है, पहले part में हमने land territory define करती है, बता दिया कि हमने एक देश बनाया है, देश की यह यह boundaries है, अब जो देश में लोग रहेंगे, उनको बताना पड़े हैं, देश में कौन रह सकता है, तो उसको नागरिकता भी दी गई है, तीसरे से हमें पता लगता है, कि जो लोग देश में रह रहे हैं, उनको कुछ अधिकार भी तो देने पड़ेंगे न, तो fundamental rights तीसरे नंबर पर हो गए, इसी का sequence फोलो करते हैं, अब देश में जो लोग रह रहे हैं, तो देश में एक सरकार बनेगी, सरकार की क्या जिम्मेदार यह बनती है, कि वो कैसा देश तयार करेगा, जनता के लिए कैसे नियम कानून, उसकी policies कैसी होगी directive principle of state policies, अब जब सरकार बनी तो सरकार बतानी पड़ेगी, सरकार चलेगी कैसे, तो parliamentary system, ऐसे अपने sequence को याद करने की कोशिश कीजिए, आप parts कभी नहीं भूलेंगे, और seriously, बहुत असान है, हर part का पिछे से link निकलता आ रहा है, आप भूलेंगे नहीं इसको, ठीके, चलिए शुटिंग से बिलॉंग करती है, अब नहीं लखे रहा हूँ, चलिए, तो अंसर आपके पास कौन है, अमा, लुडा काने, आपको ये बताना है, ये कौनसी field से बिलॉंग करती है, comment section में लिकिए, participate किया करो class, कौन से section में कौन सा part है, name the star footballer who became the first player in history to achieve 800 career goals, ध्यान से देखते तो आपको पता है, दो ही options में आप confused हो सकते हैं, Cristiano Ronaldo और Leone Messi, उनसर Cristiano Ronaldo है, ठीके, next, which large state topped the index of foundation, literary and numeracy, तो West Bengal ने इसको जीता है, इससे little core question पूछा गया, हम उसको भी देखते हैं, ठीके, कि जो literacy foundation है, उसके अंदर कौन सी states आगे की तरफ गई है, अगर North East के point से देखा जाए, तो answer क्या हो जाएगा, आपके पास, मिजोरम, दोनों question interrelated थे आपके पास, ठीक है, अगर overall भारत की बात की जाए, तो West Bengal, अगर मैं North East and 7 states की बात करते हूँ, तो वहाँ से मिजोरम है, मिजोरम का वैसे भी literacy rate बहुत हाई है, क्लास, after Kerala, मिजोरम has approximate, near about 98% of literacy rate, बहुत जबर्दस literacy rate है, यहाँ का, इंडिया's first international arbitration and mediation center, कहाँ पे खोला गया था, ठारा दिसंबर को, हैदराबाद, ठीक है, Arbitration का मतलब होता है, क्लास, जब हम बीच बचाव करके बातचीत करते है, सुलजाने की बात करते है, किसी matter को सुलजाना हो, लाइटर से, रशिया युक्रियन का लड़ाई चल रहा है, वो कल को कहते हैं, कि भारत समझोता करेगा, तो उनके वहाँ के डेलिकेट्स भारत आएंगे, हम आँसे उनसे बातचीत कर सकते हैं, तो हैदराबाद में मीटिंग हो सकती है, ठीक है, 15 जुलाई को हुगली नदी के उपर 17A, फ्राइग्रेट्स बहुत फास्ट मुविंग शिप्स होते हैं, जो बड़े आपके एर्रक्राफ्ट कैरियर्स को लीड करते हैं, ठीक है, इसका नाम था दूनागिरी, ठीक है, चलिए, क्लास आपको उनका नाम याद रखना है, ठीक है, आर प्राइग्रेट्स जीते हैं, ठीक है, कहां कहां पी जीते हैं, इसको एक लिस्ट बना लो, यह इंपोर्टन है, यह विक्ति पूछा जा सकता है, आने वाले किसी बेग्जाम के अंदर, ठीक है, जुझार सिंग, who was the, बुंदेल चीफ, रिवोल्टिड अगेंस्ट, यह इंपोर्टन है, मेडिवल इस्ट्री से कोश्चन है, बुंदेलों के बीच में, और शाजहान के बीच में, कॉन्फिक्ट हुए थे, तो जुझार सिंग थे, जिन्नोंने बुंदेल की तरफ से ठीक है, तब जाके problem conflict में आई थी, तब first battle of terrain होता है, जिसमें गौरी हार जाते हैं, अगले ही वर्ष 1192 के अंदर दुबारा यूद होता है, पृत्वीरा चौहान हार जाते हैं इस case के अंदर और भारत में इस्लाम वन्श की शुरुबात होती है, ठीक है, फारुक्षियार ने दस्तक्स इशु किये थे आपके पास British East India Company को, और जब battle of policy होती है, उसके बाद जब मीर जाफर को आपके नवाब बनाया जाता है, तो वो 24 प्रांगना का एक तो दिवान उनको देते हैं, दस्तक्स इशु करते हैं, duty free pass, यानि भारत में जब trade करोगे, आपको duties, custom duties उवारा pay नहीं करनी पड़ेंगे, तो Britishers इसका misuse करते थे, ये दस्तक्स बेचा करते थे, आगे ताकि इंडियन मर्चंट्स भी उसमें से profit कमाएं, तो दो नंबर का काम करना, वो वाली बात है, which among the falling was the first women university in India and South Asia, that is NNDT University, comment section लिखके बताईए, university कहाँ पर है, और उसकी full form क्या है, बहुत important है, modern history का question है class, ठीक है, ऐसा नहीं है कि question मैंने out of the box ऐसी बनाया हुआ है, ये modern history का question है, ठीक है, women empowerment को show कर रहा है, आपको बताना इसमें से कौन-कौन से लोग associated है, ये university कहाँ पर ठीक है, next, which of the falling pair is incorrect, आपको correct बताना है, ठीक है, अगर हम Almaty Dam की बात करते हैं, तो ये कावयाईगी पर नहीं है, class, Krishna River पर है, नातपाज जाकारी, ये सतलुज पर है, ठीक है, टीरी Dam की बात करते हैं, तो यमुना पर नहीं है, गंगा पर है, तो answer क्या हो जाएगा, सिरफ two only ठीक है, चलिए, what the percentage of thought desert lies in the territory of India, अगर हम पूरे thought desert की बात करते हैं, जो हमें मालूम है, इंडिया और पाकिस्तान दोनों में है, इसका कितना प्रतिशत हिस्सा भारत में है, तो पचासी प्रतिशत हिस्सा भारत में, 15% इसका हिस्सा पाकिस्तान में है, ठीक है, चलिए, next, in which year प्रधान मंतरी ग्राम सड़क योजना was launched to improve rural connectivity, तो ये सन 2000 में हुआ था, अटल बिहारी वाजपी जी की सरकार थी उस समय देश में, ठीक है, प्रधान मंतरी ग्राम सड़क योजना, ये basically इसलिए किया गया था, जो शेहरों और गाओं की बीच की दूरी है, वो जो सड़कों की वज़ा से और बढ़ जाती है, उसे खतम किया जा सके, cities and villages should be connected more swiftly together, ठीक है, how many languages are specified in the 8th schedule of the constitution, तो 22 है, originally 14 थी class, जब सविधान बनाता था था था, 14 थी, उसके बाद 22 बनी है, तीन बार संशोधन हुआ है, languages add की गई, पहले सिंधी add गई, फिर कॉंकनी, मनीपूर नेपाली add हुई है, फिर मैथली, सेंथली, डोगो, और बोडो, डोगरी add हुई है, तो यह सारी languages आपकी बाद में add हुई है, आज की डेट में 22 languages है, ठीक है, originally 14 थी, ठीक है, चले, तो this is the all we have, thanks for watching, stay tuned for the next section, till then take care of yourself everybody, bye-bye. Hello student, कैसे हैं आप लोग उमीद करते हैं, बहुत अच्छे होंगे, तो जैसे कि आपको पता है कि हर हफ्ते हम आपसे मिलते हैं, तो आज फिस से मैं आशीश आपके साथ हाजिर हुआ हूँ, और computer का जो solution है, उसे हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, discuss करेंगे, तो चली class start करते ह हैं आज के इस computer discussion में, और समझेंगे कि आपके पास क्या क्या चीजे थी, और जिनकों की आप लोगों ने कैसे यहाँ पर tackle करना है, तो चली एक एक करके यह रहा सबसे पहले आपके पास first question, तो first question के अगर मैं बात करता हूँ, तो आपकी computer screen के आगे है, which of the following statement is true, इन में से क a folder can contain another folder, तो ये बात अपने आप में गलत है कि file contain another file just like a folder, folder की तरह नहीं होता है, वो अपने आप में फाइल ही है, यहाँ पे ठीक है, अब आगे अगर हम बात करता है, ने सोरी यहाँ में पूछा है, which of the true हाँ तो ठीक है, next है a zip file contain both pdf and document, हाँ बात सही है, जिप का मतलब क् होता है, visit gesagt compression tool, इसको हम लोग compression tool के नाम से भी जानते है, जिसे कि meistenapp करता हूँ, यहाँ पे win zip, ठीक है, और आपके पास second test is win rare, आपके यह क्या होते हैं, तो आप के पास compression tool होते हैं, तो 실क का विप का मेंनिक आप के पास यहाँ पर क्या है, compress कर देना, तो जूरूरी नहीं ह जीप का मीनिंग आपके पास यहां पे क्या है dhp टूल लिखदे कि कुम्प्रेशं तूल कंप्रेसं दॉट प्रेस बेंध था प्रे फाइल लौट टो तब sushi रहेगा लगा फाइल प्रल्डर के नोट हरा सकते हैं तो आपको मालूम है कि एर उसकते है तो यह गलत है आपके पास यहां पे क्या बन रहा है जो है अगला क्वेशन क्या है इडिस टाइप ऑफ सिस्टम सौफवेर सबसे पहले यह दिखी क्या मुला है सिस्टम सौफवेर करनल डैट सिट्स बिटूपीटर हार्डवेर अगी है तो उस ओंपोनेंट का नाम आपके पूचा अब अगर आ यहां में बात करता हूं फा Mountain का मतलब क्या होता है इस दी कंबिनेशन ऑफ सोफ्ट वेर प्लस हाडवेर की कंबिनेशन को फंवेर बोला जाता है जैसे कि आपके पास ही वर्ड लिखा है इसका मतलब क्या है सिस्टम सौफ्ट्वेर के अगर मैं बात करूं तो आफेक्ट होती है तो सबसे पहले अगर मैं बात करता हूं सबसे मेले तो आता है अपरेडिंग सिस्टम इसके अंदर आता है सिस्टम सौफ्ट्वेर के अंदर और यही क्या होता है जो कि अनदर के साथ में करवाता है सिस्टम सौफ्ट्वेर के अंदर एक और चीजा आते है ट्रांसलेटर है ठीक है पर ट्रांसलेटर जो है आपने अप में एक सिस्टम पर operating system क्या है system software भी है और connectivity भी करवाता है और सारा का सारा काम functional तरीके से यहां पर क्या करवाता है perform करवाता है तो वो होता है आपके पास operating system means windows जैसे windows 7 आप लोग चलाते हैं वही यहां पर इसका answer बनेगा तो system utility तो अपने आप में यहां पर आंसर नहीं बनेगा तो hopefully बात आपको clear है कि क्यूं आपके पास सी option इसका answer बनेगा next question के अगर हम बात करता हूं आपके पास है which of the following will not advance slide in the slider show view in MS PowerPoint तो आपके पास कौन से चीज नहीं है आपके पास इसमें तो tab पहला है enter key दूसरा है tab key special character या फिर mouse button अगर हम बात करता हूं तो enter key आपके पास यहां पर स्पेस बार आप लोग लगाते हैं mouse की movement आप लोग करते हैं tab key इसे यहां पर काम नहीं हो पाएगा आपके पास view की बात करीगी है तो इसका answer क्या बनेगा फिर बी option ठीक answer क्या बनेगा बी option चलिए next question के अगर हम बात करता हूं how many data how are the data organizer spreadsheet spreadsheet को मतलब क्या होता है MS Excel में आप data को कैसे यह पूछा है तो आपको मालूम है बिटा कि यह सारे के सारे यहां पर अगर हम बात करता हूं तो यह सारे के सारे rows हैं और यह सारे के सारे column है तो आप अब ने देखा होगा यहां पर नंबर लिके होते हैं ABCD परिस्तर 1,2,3,4 लिखा हुआ होता है तो जो MS Excel में डेटा को रिप्रेजेंट किया जाता है Excel का मीनिंग ही अपने आप में spreadsheet होता है और workbook होता है यहां spreadsheet की बजाए workbook भी लिखा हुआ आ जाता है तो अभी भी आप लोग समझ जाएंगे की यहां पर इस चीज की ही बात हो लिए तो MS Excel में यह सारा के सारा काम कैसे होता है rows और column में यहां पर data को represent किया जाता है तो answer is C option बनेगा layer तो है नहीं, lines नहीं है, height or width है नहीं, answer is C option चलिए next question के अगर हम बात करता हूँ you insert value in MS word art by clicking the insert word art button on the word art button जो है वो कहां पर मिलता है जिसके through different different symbols मतलब A जो लिखा है वो पुछा लग तरीके का हो जाएगा तो word art के बारे में यहां पूछा है तो word art की option कहां पर मिलती है, standard में, formatting में, drawing में यह picture में तो आप लोगों को यह यावद रखना पड़ेगा, drawing का feature है जिसमें के एक चीज़ को different different तरीके से आप लोग represent कर सकते हैं तो answer is आपके पास C option answer is C option, hopefully बात क्लिए थे next question के अगर हम बात करता हूँ, verification of login name and password is known as अब जैसे भी verification करते हैं कि आपके पास जो जैसे आपके मॉइल फोन की example लेते हैं आप लोग अपने मॉइल फोन में को इच भी जैसे आप लोगों ने लोक लगा कर रखा है sometime pattern होता है sometime आप लोगों के पास finger lock होता है तो उसको authenticate करने के लिए उसको क्या बोला जाता है authenticate का मतलब होता है हम लोग चेक करते हैं कि वही बंदा यह कोई और तो नहीं है बंदा तो configuration, accessibility, authentication यहां फिर codification तो आपको मालूम है कि authentication का meaning अपने आप में ही यह English word भी है यह authentication मतलब की genuinencity को represent कर रहा है कि नहीं कर रहा है तो verification का मतलब वही बंदा है जिसको actual में वह था या कोई और बंदा है तो यह सच में वही बंदा था तो इस बज़े से इसका answer क्या बनेगा authentication configuration का मतलब होता है दो चीजों को जोड़ना यहां पर जोडने की तो कोई बात नहीं है accessibility का तो मतलब था कि access करना तो वह भी यहां पर बात नहीं है पड़ यहां पर यह पूछा था कि उस process को क्या है तो accessibility नहीं बनेगा और modification तो कभी answer बन नहीं सकता कि code करना यह तो कोई बात ही नहीं थी क्योंकि यह relevant आपके पास यहां पर बन गया so answer is the option next question के अगर हम बात करता हूँ special effect used to introduce slide in a presentation are known as तो आपके पास जो slide show में हम लोग कोई भी effect लगाते हैं उसको कहां से बोल लगते हैं उसको क्या बोला जाता है transition effect custom animation या फिर animation से तो इस चीज का नाम याद रखेंगे custom animation इसको बोला जाता है transition का मतलब होता है पूरी slide में आप लोगों ने transition लगा दिया effect का मतलब होता है particular जगह पे और animation का मतलब है जो भी अनिमेट आप लोगों ने किया पर यहां पे पूछा कि special effect used introduced slides in introduced कहां से करवाया जाता है यह आप लोगों से पूछा गया है so answer is c option custom animation hopefully आप अच्छा से के लिए भूई होगी next question की बात करते हैं अगला है in ms powerpoint presentation slideshow can be started from जो भी भी slideshow चलाते हैं तो वो कहां से start हो सकती है सबसे पहला है beginning beginning का मतलब है कि front page से अगला है current page मतलब जैसे इस page पे उद्वेशी से slide start कर लूँ अगला है both hand be a last and none of these हां तो आपके पास यह दोनों ही option काम करते हैं कि आप जब भी slide चलाते हैं तो पहले page से भी चला सकते हैं यहां से जिस page पे आप लोग है वहां से भी आप इसे direct क्या कर सकते हैं run कर सकते हैं और आपका slide show क्या करेगा start कर देगा तो answer क्या बनेगा c option यहां पर बनेगा answer क्या बनेगा c option हां की पहला भी सही है और दूसरा भी आपके पास यहां पर सही है तो answer is c option यही लिखा है बोथ a and b चली next question की बात करता हूं which of the following group consists of only input devices इन में से कौन सा इसा group है जिसमें की cable input devices है तो अगर मैं पहले बात करूं mouse जो है input है keyboard input है पर monitor input नहीं है तो गलत printer output है गलत यह तो पहले ही cancel हो गया mouse keyboard and scanner यह तीनों के तीनों क्या है आपके पास input device है तो hopefully बात आपको clear है answer is d option चली next question की बात करते हैं the content of the most form of a RAM are dash thus making them unsuitable for a long term data storage मतला किसी भी data को लुबे समय के लिए समय के लिए रखना चाहेंगे तो उसे क्या बोलते हैं dynamic, volatile, static या fragment तो आपको बता है कि इसका meaning क्या होता है RAM की अगर मैं बात करता हूं तो RAM का जो nature है दो term आती है एक होता है RAM और दूसरा होता है ROM तो RAM का nature क्या होता है आपको अच्छे से क्लेर होई होंगी जुडने के लिए बहुत बहुत धन्याबाद थन्याबाद थेक्ट्यू गाइट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् हेलो एवरीबड़ी वेल्कम टू ग्यानम आज जबाद इसकस कर दे है reasoning the section कि मैं उसनों का time भी जादा पर टेम्ट कर सकते है तो हैला question related to what dice दो dice दी position देती पुच्या किये when the face containing one dot is at the bottom one other bottom ते है ता how many dots would be there on the top अगर bottom ते अपने call की है containing one dot अगर one bottom ते है तो opposite की आउगा देखो three और two common है तो one ते opposite की आएगा अपने call four आएगा ठीक है answer is c अग्गे की पुच्छे अपने तो हाँ जी next की पुच्या की इसनू alphabetical order विच arrange करो देखो r is 18, r 18, r r common as r a आउगा first place ते, e आउगा second place ते, पुच्छा की की second ते की आउगा की कवांगे, d option छी के ची? हाँ जी इससे विच की होगा? 5 दस क्यार plus 7 दस क्यार minus 6 दस क्यार plus 2 दस क्यार value की आउगे 34 है ना? 9 दस क्यार plus 2 दस क्यार minus 7 दस क्यार plus x दस क्यार is equal to की बनना चाहिए? 20 बनना चाहिए, clear? हाँ जी 2, 7, 12, 17 प्लस 5, प्लस 5, प्लस 5, प्लस 5, 22 की आउगा वी? आंसर इस D अगे दस क्यार दस क्यार दस क्यार दस क्यार और संडे, on 1st Gen, 1st Gen 2006, मैं एक चीज कर दी है, मैं इस तो एक पिछला दिल ले ले लेनी है, 31st December 2005, Saturday है, चीज के चीज उस तो बाद मैं और डे स्काउंट कर लेनी है, 2006, 2007, 2008 चीज के, 2009, मैं 2010 ता करने है, चीज के चीज, देखो, 2006, किन्यों डे 1, 2007 च्वीक, 2008, 2, 2009 च्वीक, एक आड किता, तो किन्ना उगा पंच? है ना, Saturday विच, पंच एड कर दो, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, की आया, Thursday एक question किस ते ना related है, केलंडर, की कितना मैं, मैं 31st की ले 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 ले, December ले ले, क्योंकि मैं 2006 की करना सी, पूरा ले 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 ले, 2007 लित्ता, 2008 2009, है ना, तो मैं इस ते और देस की कितने, काउंट कर ले, तो फिर ओना नू, आड करता, टोटल किन्ना आया, पंच? ते जो इस ते डे आया सी, Saturday विच मैं की कितना पंच, आड करते हैं, clear? ओड बन, आउट दसने, बोई टच कर सकदे हैं, काउं कर सकदे हैं, बोग कर सकदे हैं, तक की आएगा? आउट हाँ जी, direction दा question है की क्या गया, a girl leaves from home, ठीक है जी, north west direction, किन्ना 30, उस तो बाद कितने गया? south west direction चागया, south west direction केडा होया, पहला 30 गया, north west, फिर गया, south west, एक तो जी में south west जाना होवे, है ना? north, south west, एवाला direction हो गया? नहीं, एक मेंट, south और west, एक मेंट, पहला गया, north west, फिर एथो गया, south west, एवी 30, एवी 30, उस तो बाद, next, south east, ते किन्ना 30, एथे south east, 30, और फिर 30, छिक? इन विच डिरेक्शन इस शी मुविंग, केड़ी डिरेक्शन ची जा रहे है, उन्हों परसन, north east, answer is north east, छीक छीक? next, question she तो शुरू हो रहे हैं, अपन माय तो शुरू करांगे, मैंने कहा, की क्या मैंने? मैंने क्या? मेरे father दी, mother-in-law, छीक है छीक, mother-in-law दी, इकलोती बेटी, शी दी गल हो रही है, ए वोमेन की लग दी है, मैं दी? की कोगे, mother, short tricks है, जीनने तब पड़े है, उन्हों तो समझ आ रहा होगा, है ना? R, fifth from right, and ten students between R and D, देखो, अगर R, fifth from right चे, R किते है, fifth from right, मतलब इदर तर चारी लोग है, दस लोग इदर ही बेट हैंगे, तर D इत्थ है, what is D's position from left? मैंनू, टोटल पते है, टोटल की ने, 40, छीक है छी, दस लोग अहा, इस दी position ग्यारवी, तक किन्नी होई इस दी position, 16 from right? लेट्स चेंज करो, टोटल प्लस वान, माइनस 16, है न, किया होगा, 25 from left, हाँ जी, की क्या, 26 जैन्तों लेके, 15 तक, 15 माई तक, किन्ने दिन बंदे हैं, एहें 10 ने, तक एड करके, 111 बननंगे, हाँ जी, इसकी क्या, I, I, stands for Indians, छीके, S, stands for science, और P, polity, हाँ जी, Indians, जो की, politician है, and, but not scientist, परो scientist नहीं है, इन्नों कट दो, केड़ा कॉमन आया, B कॉमन आया, answer is D, अगला, board master question, C किस नूं प्रेजेंट कर दे, इन्टो नू, C दा इन्टो, A, प्लस नू, B किस नूं प्रेजेंट कर दे, B minus नू, D means, D दा साइन नी आया, इन्ट, D मतलब divide होना चाहिए दे, D मतलब divide, हाँची, D दा मतलब की होगा, divide, B मतलब minus, छीक, फिर सत ते पंज, देखो, छपंजा, इन्टो, सत पंज, बारा, माइनस, दो, divided by, एक, फिर की करांगे, डिवाइड करता, डिवाइड करके की आया, दो ही आया, है ना, इस की करांगे, multiply, सट, छे, सॉरी, बहत्तर, बहत्तर, सत कैरी, माइनस, टू, दो सो सत्तर, is your answer, अगला question, सायलोजिजम, सम बैट्स आर फ्लार, सम चियर आर फ्लार, सम टेबल्स आर फ्लार, सम टेबल्स आर फ्लार, सम टेबल्स आर फ्लार, सम टेबल्स आर बैट्स, टेबल्स आर बैट्स दूर दूर, चियर और बैट्स दूर तूर, और चियर फ्लार गलार, none follows आना चाहिए हाँ जी नीशा taller than सुजा नीना taller than नीशा नीला taller than नीना मीशा tallest ठीक है जी किन्य लोग सी है इक दो इक दो तीन चार पंच इक के मेरे कोल नीशा नीला मीशा मीशा जो है वो tallest है ठीक है ठीक है फेराई नीला फेराई नीना नीना तो बार सुजा और फेराई नीशा पुच्या की मिडल जो कौन है मिडल जो कौन है नीना ठीक छेते सद्धे विच राइट एंगल दसने मैं हमेशे ही दस दिये कि इनना दस सम की बनना चाहिए जीरो आना चाहिए येनिट प्लेस दे पहली ऑप्षिंच ही आ रहे है बाकि किसी ऑप्षिंच नहीं आ रहे है ता आंसर इस ए थेंक यू थेंक यू थेंक यू आपका 15-700 को डिवाइट नहीं करेगा 25 डिवाइट करेगा तो 35 ही यह इसा नंबर होगा जो इनको डिवाइट करेगा और 42 भी आपका ऐसा नंबर है जो इन नम्बर को डिवाइट नहीं करता आई होप एक एक कॉशन चले बढ़ते हो उसके बाद is equal to twice of B B का double and B's capital is 3 times of C and B's capital is 3 times of C देखो B को equal करो तो उपर आप 3 से multiply करोगे तो 6, 3, 1 option C आपका इस question का right answer होगा option C आपका इस question का right answer आजाएगा चलिए इस question में क्या कह रहे Pankas went to the post office at the speed of 60 km per hour while returning for his home he covered the half of the distance at 10 km per hour and but suddenly he realized that he was getting late so he increased the speed and reached the home by covering rest half of the distance at the speed of 30 km per hour देखो जो first part के लिए average speed का formula लगाते है average speed का होते है 2xy divide by x plus y ठीक है इस से ये cancel ये इसको divide करेगा 5 पे तो मतलब उसकी वापिस आने की average speed क्या थी 15 km पर रहा ठीक है और जाते विए उसकी speed क्या थी 60 तो अब इसके लिए जाते विए speed 60 है वापिस आते विए average speed उसकी 15 है 2xy divided by x plus y और ये कितना हो जाएगा आपका 75 हो जाएगा इसको divide करेंगे तो ये किस पे divide करता है 5 पे 5 इसको divide करेंगा 12 पे तो 24 option B आपका इस question का right answer होगा option B चलिए उसके बाद next question में क्या करें if book sport at the price of 200 and 350 hour sold at price ranging from 300 to 425 देखो 200 में कम से कम खरीच सकता है जादा से जादा वो 425 में sale कर सकता है तो मतलब maximum जो profit है वो 225 रुपे का है एक book के उपर तो 8 book के उपर कितना होगा क्योंकि उसने total 8 book sale की थी तो यह हो जाएगा आपका 1800 रुपीज के maximum profit वो कितने का ले सकता है 1800 मतलब none of these questions का right answer होगा चलिए उसके बाद बढ़ते हैं आगे by selling 100 bananas a fruit seller gain the selling price of 20 bananas देखो SP of 100 minus CP of 100 और profit हुआ उसको किसके equal SP of 20 SP और CP को एक side कर लो देखो वो दरा कर minus हो जाएगा SP of 80 किसके equal है CP of 100 के equal है तो यहां से अगर हम बात करें यह 4 और 5 ratio बनाओ अगर यहां से मैं आपको कहूँ के मुझे CP और SP का ratio बना कर बताओ तो 4 ratio 5 तो 1 का profit हुआ 4 के उपर 1 by 4 कितना होता है आपका 25% option D आपका answer होगा चले उसके बाद बढ़ते हैं आगे A can do a certain job in 25 days B in 100 days 20 days LCM लेंगे तो 100 होगा that means A के efficiency 4 हो जाएगी और B के efficiency क्या हो जाएगी 5 हो जाएगी A start the work and just was joined by B after 10 days A ने 10 दिन तक काम क्या 4 के efficiency से मतलब 40 work कर दिया out of 100 अब जो 60 work है वो दोनों ने मिलकर क्या 9 के efficiency से तो 20 by 3 6 2 by 3 तो 10 plus 6 2 by 3 16 2 by 3 option D इस question का right answer होगा चले उसके बाद बढ़ते हैं next question की तरफ A train to 15 meter long running with a speed of 50 km per hour तो distance क्या होता है speed into time 50 km per hour into 5 by 18 into time 250 से 250 cancel 18 आप का answer आजाएगा बहुत असान कोशन था बिना pen paper की कोशन है यह सब आपके क्या करें इस तो ratio of the areas of 2 square देखो 225 मतलब इसकी side क्या होगी 15 इसकी side क्या होगी 16 होगी then the ratio of their perimeter ठीक है तो 15 ratio 16 जो side का ratio भही perimeter का ratio ठीक है क्योंकि perimeter क्या होता है 4A ratio में 4 से 4 cancel हो जाएगा आपका क्या करें the length width and height of a rectangle equilibrium आर इंदा ratio 654 654 देखो अब इस question में बात करें उसने क्या बोट ratio दिया 6 ratio 5 ratio 4 तो option से match करो option D आपका answer होगा सरफ यह option ऐसा है जो इस ratio को आपका true कर रहा है ठीक है बाकि किसी भी तीनों option में से यह ratio नहीं बनेगा सिरफ इतना सा question था इस question में इस से ज़्यादा कुछ भी नहीं करना था अधा ratio विच वन थर्ड ओफ नाइन पैंट्री जुरो बिस तुदीस देखो वन बाइट्री ओफ नाइन थर्टी दिवाइड बैंडर रेशो 6 दिवाइड बैंडर 6 दिवाइड बैंडर इंटू 155 दिवाइड बैंडर इन दोनों का रेशो निकालना है ठीक है इनका रेशो निकालना है रेशो निकाले 100 से 100 कैंसिल हो जाएगा ठीक है 3 से दिवाइड करेंगे तो ये इसको 300 दिवाइड करता है 5 से दिवाइड करो 2 और 5 इसको 31 पे दिवाइड करेगा यह इसको 3 और 31 इसको 10 पे तो मतलब 10 यह आ जाएगा आपका 10 रिशो 3 option B 10 रिशो 3 आपका इस question का right answer होगा चले उसके बाद next question में क्या कह रहे है एक bag contains 3 red 5 yellow and 4 green balls 3 balls are don't at random probability that balls don't know yellow balls देखो मतलब yellow ball ना हूँ तो मतलब 7 C 3 divided by total कितना हो जाएंगे 12 C 3 तो 7 C 3 कितना होगा देखो 7 into 6 into 5 और यह हो जाएगा आपका 12 into 11 into 10 यह इसको 2 पे डिवाइड करेगा यह भी इसको 2 पे डिवाइड करेगा तो 7 by 44 option A इस question का आपका right answer होगा चले next question A R percent per annum doubles 20 years तो double कहा रहा है 20 साल में तो मतलब rate of interest कितना होगा 100% होगा तो यह कब होगा जब time क्या rate of interest क्या होगा 5% 20 into 5 चले उसके बाद क्या कहा रहा है यह number when decrease by 22 1 by 2 percent gives 85 देखो अगर किसी number को आप 22.5 से decrease करते हो तो मतलब वो number उसका 72.5 रहा गया है जो कि आपका 87 को represent कर रहा है तो 1 represent करेगा 72.5 मैं point हटा देता हूँ 10 और हमें तो 100 calculate करना था ठीक है अगर मैं इसको solve करूँ 25 से divide करूँ तो 25 इसको 4 पे divide करेगा ठीक है इसको divide करेगा सबसे पहले 2 पे और फिर 9 पे और वो इसको 3 पे divide करेगा तो मतलब option C 120 इस question का आपका right answer होगा चले उसके बाद next question the deer and flamingos the total number of feet is 184 and the total number of creature is 56 यहां पर यह वर्ड थोड़ा सा लग लग हो रखा है 56 then how many flamingos देखो अगर यहां से बात करें इन कोशनों में क्या करते हैं एक बार आप total days माल ठीक है देखो अगर मैं कहूं के total उसने क्या बोलें feet count कितने की है 54 और यह कितने कह रहा है heads कितने है 56 तो total number of animals भी कितने होंगे 56 होंगे मतलब तो एक बार legs कितनी है 2 और एक बार legs कितनी है 4 तो 56 into 2 और 56 into 4 और total number of legs क्या दे रखी है उसने आपको 184 दे रखी है ठीक है अब allocation लगा दो 56 को अगर 2 से multiply करोगे तो यह आपका 112 आ रहा है ठीक है और इसको multiply करेंगे तो यह कितना आ जाएगा 112 का double कर दो सिधा साथ कितना आ जाएगा 224 आ जाएगा चोबिस और 16 इसमें से अगर हम difference लेंगे तो यह 0 और 4 40 आ गया अब इसमें से करेंगे 4 में से 2 चीक है उसके बाद 8-1 7 ठीक है 72 आ जाएगा हमारा अगर हम यहां से बरिशो लेते हैं तो यह कितना मिलेगा 20 और 36 ठीक है यह उसने बोला तो टोटल 56 है तो इस क्लियर होगा यह सबको चलिए यह लास्ट कोशन था हमारा उमीद करता हूं कि सभी कोशन आप लोगों को क्लियर होंगी तो मिलते हैं नेक्स सेशन में तब तक लिए टेक क्या थैंक यू सो बादी वेल्कम तो दिस सेशन बाइग ज्याना आएम प्यूश सर्दाना यह फोट रेसिंग पॉपलर अक्टिविडी है यूएस में सिरफ स्पोर्ट के तोर पे नहीं देखा जाता है एक्सरसाइज करने के लिए भी देखा जाता है तो enjoy the capability of like-minded people और money donate करने के लिए सीरियस रनर्स शायद महीनों ट्रेन करते हैं ताकि वो compete कर सके बागी के जो है वो तो ट्रेनी भी करते हैं जो नहीं compete कर रहे होते हैं वो तो सिरफ अपने पुराने टाइम है ना जो उनका personal पुराना record टाइम है उसको beat करने के लिए करते हैं या फिर सिरफ fun और exercise करने के चक्रों में करते हैं now the point is people हर age के लोग यहाँ पर आते हैं जो एक साल से कम होते हैं ज largest foot race 12 km की थी यहाँ से यहाँ तक San Francisco में यह race east side से शुरू होती है और west side bend होती है 80,000 से जादा लोग पाट लेते हैं serious runners starting starting में होते हैं जो compete करते हैं जीतने के लिए और बागी के जो हैं वो सिरफ time pass के लिए आता है और 34 minute में भी complete कर लेते हैं कुछ तो अच्छा फिर कहते हैं कुछ लोग त्यार होकर आते हैं एक बार कुछ लोग क्या dress होकर आये थे कुछ लोग ने शादी भी करी थी रस्ते में तो यह कुछ ऐसा बता रहा है इसके बारे में right now the point is पहला question the main purpose of the passage is fun बनाना नहीं reasons popular है describe a popular activity को तो describe कर रहे है activity camaraderie का मतलब camaraderie क next कौन सा नहीं imply किया गया appeal to a variety of people correct running is a good way to strengthen the heart यह दिया नहीं है workers compete करते yes age is no bar yes answer is b boy next strollers का मतलब होता है जिसमें बच्चों को push करते क्रिप्स बोला जाता हूं कौन सा reason नहीं है exercise के लिए तो आते है enjoy के लिए भी आते है compulsion के तो और पे तो बिल्कुल नहीं आते है charity के लिए answer is c यह देखिए due to his excessive craftiness craftiness आपको दिया हुआ है वो कह रहा है excessive craftiness की वज़ज से वो achieve नहीं कर पाया in fact उसने friends भी lose कर दिये अब craftiness की बात हो रही है उसका मतलब क्या होगा person क्या है उसका मतलब क्या हुआ है कहता यार उसने success तो पाया लेकिन friends lose होगे यानि कि he is talking about a negative word अब craftiness एक negative word है आपको बताना क्या opposite simplicity sincerity straightforwardness या innocence try कीजिए अब देखो simplicity करता हो तो उसका exact मतलब क्या होगा बड़ा simple है crafty को opposite हो सकता है sincerity बड़ा बंदा sincere है sincere और बंदे के nature में नहीं straightforwardness नहीं innocence नहीं answer is simplicity अन्टनियम बताना है conscientious का अभी देखो the moment we talk about the word novice novice is newcomer जो बिलकुल नया नया है careless का मतलब आपको पता है जो बंदा ध्यानी नहीं देता है unscientific का मतलब जिसका कोई scientific proof नहीं है logic नहीं है और biased का मतलब जो person biased समझते है न यार ये person ना एक तरफ जुका आप ज्यादा रखता है partiality करता है तो अब conscientious का मतलब होता है one who is very much confirmed about this मुझे यही करना है तो यही करना है उसका opposite is careless next the expert mason reported to the owner of the hotel that there was no question of walls falling down he is talking about the walls falling down अभी देखो wall is a non-living entity तो यह नहीं चलेगा non-living entity के साथ पॉस्टरफेस नहीं लगता तो falling down of wall answer is 3 3 which means C the teacher drew an attention of the boys क्या attention का attentions होता है सर attention का attentions लगता तो नहीं attention का attentions नहीं होता तो and का सवारी नहीं पैदा होता यह answer next don't stay out come home soon अभी देखो वो कह रहे है improvement बताईए आप भार नहीं रहे है जल्दी आना fast early quickly देखो quickly का मतलब जल्दी आना quickly is no word like this है ना अब आप fast की बात करते है fastly भी word नहीं होता है तो जल्दी का मतलब soon का मतलब क्या हो गया जल्दी आना भाई तुमको that is the early next since he had approved the proposal he had to face the music he had to face the music का मतलब होता है कि आपको वो चीज जहलनी पड़ेगी face the music का exact मतलब क्या हो गया हमको ये काम actually में face करना पड़ेगा life में यान it is a difficulty to talk take the blame positive side explain the things या फिर to entertain the customers देखो positive side है नहीं explain आपको करना नहीं है entertain करना नहीं है तो answer क्या बनता है take the blame to face the music का मतलब होता है actually में आपको डांट खाने को बिलेगा अब ये देखते है it says Maratha taught English literature Maratha taught English literature उसने पड़ाया था she would involve them them को न ये नहीं लग सकता her students were young learners हो सकता है this way the students found it easier नहीं they fell into the age group of this अब देखो वो role play करते थे उस way से students को जारा समझ आता था role play से students को जारा समझ आता था तो P के बाद तो R आना आना है P के बाद R देखिए कहा है A option में तो है more often answer A है दुबारा देखे Maratha taught English literature her students were young learners S they fell into the age group of 14 बिलकुल सही P वो involve करती row plays मे R this way the students को easy लगता they looked forward to attending the classes answer is A यह 56 साल का एक South African थे राइट अब देखो उसके बाद Q RSP मतलब चारों में से जो भी लग गया वो आपका answer हो जाएगा he had a damaged heart P हो सकता है S क्या है so the doctors नहीं so वाला नहीं होगा he could not be cured किस चीज़ के लिए भाई a team of doctors नहीं answer P यह तो महा simple होते है next find out the word with correct spelling it is parallelogram यह double L E L O parallelogram answer is C cat parallelogram followed by separable S E P A R A B L E separable answer is B boy there we go I hope you enjoyed it thank you